36 गड़ राज्य बनने का असली लाब 36 गड़ियों को मिलना चाहिए और इसके लिए बहुत जल्द एक ऐसी रणनीती का खुलासा होने वाला है जो शायद एक बार फिर से प्रदेश की सियासत में भुचाल लाने वाला है आखिर ये रणनीती किस ने बनाई और इस रणनीती का खुलासा करने की बात करते हुए किस पर निशाना साधा गया है इस रिपोर्ट में बात करेंगे जय जोहार साथी हूँ आप देख रहे हैं 36 गड़ तक मैं हूँ आपके साथ पूजा शर्मा जनता कॉंग्रेस 36 गड़ जोगी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं अमिजोगी वो एक बार फिर से चर्चा में आ गया हैं बता दे विधान सभाचुनाओं में मिली करारी हार के बाद जे सिसी जे बैक फूट पर चले गया थे लोग सभाचुनाओं में भी कहीं भी उनकी द जासतगरमा रही थी जहां भुचाल आया हुआ था वही अपने दो मांगों को लेकर अमिजोगी ने सरकार को आड़े हाथो लिया था और उनके इन मांगों ने कहीं ना कहीं सतनामी समाज को उमीद के किरन डिखाई उन्हें लगा कि एक बार फिर से कोई हमारे लिए एक मसी जिहा है जो हमें इंसाफ दिलाने के लिए यहां पर आगे आ रहा है बता दे अमिजोगी ने बलोदा बजार का नाम बदलकर गुरु घासी दासधाम के नाम पर रखने की मांग की थी और उसके साथी साथ जिन लोगों की गिरफतारी की गई उनकी निशर्त रिहाई की उन्होंने एक जुलाई से भूख हर्ताल पर बैठने की बात कही थी लेकिन कुछ व्यक्तिगत कारणों के चलते वो ऐसा नहीं कर पाए उसके बाद उन्होंने चत्रसकर्तक से खास बात चितकी और उन्होंने कहा कि आंदोलन भी होगा धरना भी होगा और अपनी मांगों के के लिए मैं एक बार फिर से सतनामी समाच के लिए आवाज उठाऊंगा तारीक नहीं बताई लेकिन अब इस वक्त वो एक बार फिर से चर्चा में आ गया है उस पोस्ट को लेकर जिसमें उन्होंने ना सिर्फ बिजेपी बलकि कॉंग्रेस पर भी जमकर निशाना साधा है एक ओर जहां लगातार GCCJ को बिजेपी की बी पार्टी कहा जाता था कही न कहीं जैसी सीजे की बिजेपी में विलै होने की बाद भी निकल कर सामने आ रही थी लेकिन लगातार अमिजोगी जो है वो बिजेपी सरकार को भी आड़े हां थो लेने से पीछे नहीं हट रहे है तो बता दे ये पोस्ट क्या है तो हाल ही में अमिजोगी ने अपना 47 वा जन्म दिन मनाया उन्होंने शोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया और उसमें लिखा कि पापा के स्वर्गवास के बाद मेरा 5 वा जन्म दिन है पापा के बीना मैंने इस साल भी अपना जन्म दिन नहीं मनाने का निर्ने लिया है आपकी शुब कामनाय मेरे लिए उनका आशिरवात स्वरूप है लेकिन अब इस पोस्ट की बात नहीं कर रहे हैं इसके आगे जो उन्होंने लिखा वो कही न कहीं एक बार प्विर से राजनीती में भुचा लाने वाला है वो आगे लिखते हैं कि परमपिता परमेश्वर मुझे पापा के सपनों को पूरा करने का साहस सामर्थ और सदबुद्धी रही यहीं प्रातना आप मेरे लिए कीजिए आगे की रणनीती का मैं जल्द खुलासा करूँगा ताकि हमारे 36 गड़ राज बनने के सभी लाब असले 36 गड़ियों को मिले ना की दोनों रास्टे पार्टियों के संकर्शन में आधुनिक इस्ट इंडिया कमपनियों के नुमाइंदों को जैसा कि आपने यहाँ पर सुना कि एक बार फिर से अमिजोगी पुराने तेवर पर यहाँ पर नसर आ रहे हैं उन्होंने एक बड़ी रणनीती का खुलासा करने की बात कही हाला कि वो रणनीती की बात वो कह रहे हैं और किस रणनीती के तहत वो यहाँ पर बिजेपी और क को 36 गड़ का लाब नहीं मिलेगा 36 गड़ियों को लाब दिलाने के लिए वो कुछ ऐसा करने वाले हैं जो बरफिर से 36 गड़ की सियासत में भुचाल ला सकती है तो उसका इंतिजार हम सभी को है और बहुत जल्द ये देखना भी दिल्चस्प होगा कि अमिजोगी इस बार क्या कुछ नया करते हैं तो फिलाल इस रिपोर्ट में इतना ही साथी हो 36 गड़ से जुड़ी तमाम खबरों से अपड़ेट रहने के लिए देखते हैं 36 गड़ तक नमस्कार जै जोहार झाल झाल